Japan से प्रभावित होकर स्वामी विवेकानंद जी ने एक बार कहा था कि हम भारतीय नौजवानों को अपने जीवन में कम से कम एक बार Japan की यात्रा जरूर करनी चाहिए। आप लोग ये वाक्य पढ़ करके आएंगे हो ऐसा मैं तो नहीं मानता हूं, लेकिन विवेकानंद जी ने भारत के लोगों को कहा था कि भाई एक बार देखकर तो आओ Japan है कैसा। साथियों, उस जमाने में स्वामी विवेकानंद जी ने जो कहा था, आज के युग के अनुरूप उसी बात को, उसी सद्भावना को आगे बढ़ाते हुए मैं कहना चाहूंगा कि Japan का हर युवा अपने जीवन में कम से कम एक बार भारत की यात्रा करे। आपने अपनी स्किल से, अपने टैलेंट से, अपनी एंटरप्रेन्योरशिप से Japan की इस महान धरती को मंत्रमुग्ध किया है। भारतीयता के रंगों से, भारत की संभावनाओं से भी आपको Japan को लगातार परिचित कराना है। आस्था हो या एडवेंचर, Japan के लिए तो भारत एक स्वाभाविक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है और इसलिए भारत चलो, भारत देखो, भारत से जुड़ो, इस संकल्प से Japan के हर मेरे भारतीय से मैं आग्रह करूंगा कि वो उससे जुड़े। मुझे विश्वास है कि आपके सार्थक प्रयासों से भारत Japan की दोस्ती को नई बुलंदी मिलेंगी।